दोस्तों CSC यानी डिजिटल सेवा पोर्टल के माध्यम से किसी भी बाइक का फर्स्ट पार्टी इंश्योरेंस कैसे बनाना है, जबकि उस बाइक का first party insurance already expire हो चुका है, उसके बाद आप कैसे फर्स्ट पार्टी का इंश्योरेंस कर पाएंगे, इसका कंप्लीट प्रोसेस आज की इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप लाइव दिखाने वाला हूं। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देख लेना, साथ ही वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन जरूर कर लेना, जिससे आने वाले और भी लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलते रहे।
इंश्योरेंस करने के लिए दोस्तों आपको सबसे पहले अपने CSC यानी डिजिटल सेवा पोर्टल को लॉगिन कर लेना है। लॉगिन कर लेने के बाद आपके सामने इस तरह का जो डिजिटल सेवा पोर्टल का डैशबोर्ड है ओपन हो जाता है। अब यहाँ पर आपको टॉप पर ही देखने को मिल जाएंगी सर्विसें। यहाँ पर आपको स्क्रॉल लेफ्ट या राइट में करना है तो इंश्योरेंस की सर्विस पर क्लिक कर देना है, या आप सर्च बार में भी क्लिक करके इंश्योरेंस सर्च कर सकते हैं। इसके बाद नीचे आपको देखने को मिल जाएगा motor comprehensive, motor third party. तो हम यहाँ पर फर्स्ट पार्टी यानी कॉम्प्रहेंसिव कर रहे हैं तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने जितनी भी मोटर कॉम्प्रहेंसिव जो कंपनियां हैं जो भी इंश्योरेंस करती हैं वो सब देखने को मिल जाएंगी, चाहे एच डी एफ सी हो, यहाँ पर एस बी आई हो, ओरिएंटल हो, और यहाँ पर आपको मिल जाएगा बजाज, रिलायंस, यहाँ पर सभी जो कंपनियां हैं देखने को मिल जाएंगी। यहाँ पर हम जो इंश्योरेंस करेंगे अभी फर्स्ट पार्टी का वो करेंगे S B I general insurance से मोटर कॉम्प्रहेंसिव, तो इस पर आपको क्लिक here पर क्लिक कर देना है। इसके बाद S B I general insurance का जो डैशबोर्ड है वो ओपन हो जाएगा, आपकी जो सी एस सी I D है उससे लॉगिन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको इस तरह से जो इंटरफेस है देखने को मिलेगा, डैशबोर्ड है, पॉलिसी सर्च है, manual K Y C, quotes history, और यहाँ पर आपको रिन्यूअल डैशबोर्ड, यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पर इस तरह से आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर आपका नाम देखने को मिलेगा, आर एम की लिस्ट मिलेगी, कोई प्रॉब्लम हो तो इस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, या आप मुझे भी कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट कर सकते हैं। यहाँ पर मोटर, हेल्थ और personal accident सभी प्रकार के इंश्योरेंस यहाँ से कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको अलग-अलग व्हीकल जो हैं उनका इंश्योरेंस करने को मिल जाएगा, चाहे फोर व्हीलर हो या भारी वाहन हो या प्राइवेट हो, या आपको यहाँ पर टू व्हीलर इंश्योरेंस करना चाहते हैं, जैसा कि यहाँ पर हमने टू व्हीलर इंश्योरेंस कॉम्प्रहेंसिव पर क्लिक करके आपको दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पर इस तरह से इंटरफेस मिलेगा, taking two wheeler policy for, तो इंडिविजुअल पर ही रखना है। और इसके बाद यहाँ पर आपको न्यू पॉलिसी बनाना चाहते हैं या पॉलिसी एक्सपायर हो गई है, रोल ओवर पर क्लिक करना चाहते हैं, तो हमारे यहाँ पर लेफ्ट पॉलिसी है, फर्स्ट पार्टी की जो पॉलिसी थी पहले वो एक्सपायर हो चुकी है, तो लेफ्ट पर क्लिक करेंगे, रेगुलर सीरीज पर रहने देंगे। यहाँ पर व्हीकल नंबर आपको एंटर कर लेना है। व्हीकल नंबर एंटर कर देने के बाद यहाँ पर आपको फैस्ट डिटेल का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इस पर ही आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करते ही आपके जितने भी व्हीकल के ब्रांड होते हैं वो यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। आपकी व्हीकल का जो भी ब्रांड है वो यहाँ पर आप सिलेक्ट कर सकते हैं, तो उस पर आपको क्लिक कर देना है जो भी व्हीकल का ब्रांड है। इसके बाद यहाँ पर एक सर्च बार आपको देखने को मिल जाएगा, इसमें सर्च बार पर आपको क्लिक करना है। जो भी मॉडल आपकी बाइक का है वो यहाँ से सर्च कर सकते हैं या ड्रॉप डाउन करके भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो हमारे केस में जो भी बाइक का मॉडल है वो यहाँ पर हम सर्च कर लेते हैं।
सर्च करने के बाद जो मॉडल है आपको देखने को मिल जाएगा। चेक बॉक्स पर आपको टिक कर देना है जो भी बाइक का मॉडल है। इसके बाद नेक्स्ट कर देना है। इसके बाद यहाँ पर कंटिन्यू का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पर क्लिक करते ही आपके सामने यहाँ पर रजिस्ट्रेशन डेट देखने को मिलेगी। यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन डेट सिलेक्ट कर लेनी है, जो कि आपको आपकी आरसी पर देखने को मिल जाएगी या प्रीवियस पॉलिसी जो है उस पर भी देखने को मिल जाएगी। मैन्युफैक्चरिंग ईयर ऑटोमेटिक यहाँ पर सिलेक्ट हो जाएगा रजिस्ट्रेशन डेट डालते ही। रजिस्ट्रेशन सिटी यहाँ पर आपको टाइप करना है तो सर्च होकर नीचे आ जाएगा, उसको आपको सिलेक्ट कर लेना है। आपको आरसी से जो भी आपका आरटीओ लोकेशन है वो सिलेक्ट कर लेना है। प्रीवियस पॉलिसी की जो भी डिटेल है, जिस टाइप की पॉलिसी है वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेनी है। प्रीवियस पॉलिसी के अकॉर्डिंग ही यहाँ पर आपको जो प्रीवियस पॉलिसी की डिटेल है वो यहाँ पर फिलअप कर लेनी है। इसके बाद न्यू पॉलिसी की जो डिटेल है आपको ऑटोमेटिक यहाँ पर डेट और जो भी स्टार्टिंग डेट है, जो भी एंड डेट है वो ऑटोमेटिक ही फिलअप हो जाएगी। तो यहाँ पर आपको प्रीवियस पॉलिसी डिटेल को फिलअप कर लेना है। देन यहाँ पर न्यू पॉलिसी डिटेल में आपको जो जितने मंथ के लिए आप यहाँ पर इंश्योरेंस ले रहे हैं वो यहाँ पर आपको ऑटोमेटिक सिलेक्ट मिलेगा। ट्वेल्व मंथ आप कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। आपको policy start, policy end date जो देखने को मिल जाएगी। इसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर दोस्तों आप जैसे ही क्लिक कर देंगे आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा, जिसमें आपको डिफ़ॉल्ट कवरेज और बेनिफिट्स आपको ऑटोमेटिक सिलेक्ट मिलेंगे। यहाँ पर व्हीकल की जो आईडीबी वैल्यू है वो यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। आप यहाँ पर जो भी डिफ़ॉल्ट सिलेक्ट रहती है वही रहने देना, इसको कम ज़्यादा मत करना। अगर आप कम ज़्यादा करते भी हैं थोड़ा बहुत प्राइस ऊपर नीचे हो जाएगा दस या बीस रुपये, तो उससे कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा। बट यहाँ पर आपको ये एक्सीडेंट का जो कवर है, जो ऑनर का कवर होता है दस लाख का, वो आपको ऑटोमेटिक सिलेक्ट मिलेगा। इसको आपको रहने देना है, कवर जरूर ले लेना है personal accident का, जिसमें दस लाख तक का बेनिफिट मिलता है। तो इस तरह से यहाँ पर आपको ब्रेकअप देखने को मिल जाएगा। जो भी इंश्योरेंस अमाउंट है वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। अगर आप आईडीबी वैल्यू थोड़ा या कम या ज़्यादा भी कर देते हैं तो यहाँ पर आप रिकैलकुलेट करेंगे, उसके बाद भी आपको यहाँ पर जो भी कम या ज़्यादा अमाउंट होगा प्रीमियम का वो देखने को मिल जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पर आपको प्लीज़ वेरीफाई योर व्हीकल, तो यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर ऑटोमेटिक फिलअप मिलेगा। यहाँ पर व्हीकल का जो चेचेस नंबर होता है उसके लास्ट फाइव डिजिट यहाँ पर आपको एंटर करना और वेरीफाई कर देना है। इसके बाद यहाँ पर पीयूसी और जो सर्टिफिकेट होता है फिटनेस का वो यहाँ पर यस मिलेगा, यस ही रहने देना है। इसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करना है। इसके बाद do you have a valid PAN number, अगर आपके पास पैन कार्ड नंबर है तो आपको यस करना है, नहीं है तो नो पर रहने देना है, नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने टेकन टू व्हीलर लोन, अगर आपकी बाइक पर टू व्हीलर पर अगर कोई लोन है तो आपको यस करना है और उस लोन पार्टी का नाम जो है एंटर कर लेना है, नहीं है तो आपको नो पर रहने देना है। इसके बाद आपको ऑनर की जो डिटेल है उसको फिल कर लेना है, टाइटल, फर्स्ट नेम क्या है और जेंडर क्या है, आपकी जो एज है ऑनर की, ईमेल आईडी है, मोबाइल नंबर है, एड्रेस है, पिन कोड यहाँ पर एंटर करेंगे तो सिलेक्ट एरिया में आपको उस पिन कोड के रिलेटेड जो भी एरिया है वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट करने को आ जाएगा। देन यहाँ पर आपको स्टेट ऑटोमेटिक सिलेक्ट हो जाएगा पिन नंबर डालते हुए। इसके बाद बैंक अकाउंट डिटेल आप फिल भी कर सकते हैं, नहीं तो कोई ज़रूरी नहीं है यहाँ पर फिल करना, तो आप यहाँ पर नो रहने दीजिए। इसके बाद नॉमिनी डिटेल आपको ज़रूर फिल करना है अगर आप यहाँ पर जो एक्सीडेंट कवर ले रहे हैं तो।
इसके बाद नॉमिनी की जो डिटेल है, नाम है, जो भी नॉमिनी का रिलेशन है नॉमिनी से, और यहाँ पर आपको यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ नॉमिनी की सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर आपको नो नो पर ही रहने देना है और नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको जो प्रीमियम ब्रेकअप है वो देखने को मिल जाएगा, पॉलिसी की डिटेल है और रिटेल मोटर पॉलिसी की डिटेल है, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है प्लस आइकन पर तो देखने को मिल जाएगा। तो इस तरह से मेंबर की डिटेल भी देख सकते हैं, व्हीकल की भी डिटेल देख सकते हैं। अब यहाँ पर आपको जो CSC के थ्रू यहाँ पर आपको पेमेंट करना है तो सिलेक्ट पेमेंट गेटवे पर ऑटोमेटिक सिलेक्ट ही रहता है। डिटेल को आपको अच्छे से चेक कर लेना है। चेक कर लेने के बाद यहाँ पर मेक पेमेंट पर आपको क्लिक कर देना है। मेक पेमेंट पर क्लिक करते ही आपका जो CSC वॉलेट पेज होता है उस पर आप रिडायरेक्ट हो जाएंगे। सेल अमाउंट और वॉलेट अमाउंट दोनों आपको देखने को मिल जाएंगे। तो जो भी इस पर भी एलिंग कमीशन होती है वो भी यहाँ पर आप देख पाएंगे। इसके बाद आपको अपना CSC का जो पासवर्ड है उसको आपको यहाँ पर टाइप कर देना है, वैलिडेट करना है। यहाँ पर वॉलेट पिन एंटर करेंगे CSC का और पे नाउ पर क्लिक कर देंगे। पेमेंट सक्सेसफुली का यहाँ पर आपको मैसेज डैशबोर्ड पर देखने को मिल चुका होगा। इसके बाद जो भी आपकी पॉलिसी है वो यहाँ पर thank you your for choosing SBI general insurance और पॉलिसी नंबर भी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। नीचे आपको पॉलिसी कॉपी डाउनलोड का आइकन देखने को मिलेगा, तो पॉलिसी कॉपी डाउनलोड पर आप क्लिक करेंगे तो जो भी आपकी पॉलिसी है वो डाउनलोड हो जाएगी। यहाँ पर पीडीएफ डाउनलोड हो चुकी है, इस पर क्लिक करेंगे तो जो पीडीएफ है वो फाइल यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। SBI General Insurance की जो पीडीएफ फाइल है वो यहाँ पर जो फर्स्ट पार्टी की वो देखने को मिल चुकी होगी। तो अगर आपकी पॉलिसी एक्सपायर हो गई है तो इस तरह से फर्स्ट पार्टी की पॉलिसी बना सकते हैं।
उम्मीद करता हूँ आज का ये वीडियो आपको बेहद पसंद आया होगा। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लेना, जिससे आने वाले और भी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलते रहे।